नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रीतम नेगी और मैं आप सभी का अपने चैनल में स्वागत करता हूं। इस वीडियो में हम जानेंगे कि हम जो PTC Creo हमने पिछली वीडियो में इंस्टॉल किया था उसको हम पहली बार किस तरह से कॉन्फ़िगर करें या पहली बार उसमें जो सेटिंग्स हैं उसको हमें कैसे सेट करना है ताकि हम अपनी एफिशिएंसी और प्रोडक्टिविटी को बढ़ा सकें। तो चलिए जान लेते हैं। आ, सबसे पहले हम creo को स्टार्ट कर लेते हैं। तो जैसे कि हमने पिछली वीडियो में आपसे डिस्कस किया था कि हमें creo Parametric को ही स्टार्ट करना है, तो हम creo Parametric को स्टार्ट करते हैं। तो ये मैं आ, दूसरी बार स्टार्ट कर रहा हूँ installation के बाद। अब आप देख सकते हैं creo स्टार्ट हो गया। तो सबसे पहले आप देख रहे होंगे जो ये ब्राउज़र है ये आपका ओपन कंडीशन में है। तो बहुत बार आ, ये काफ़ी इरिटेटिंग या अनोइंग होता है। तो हम जो ये ब्राउज़र है इसको हम क्या कर सकते हैं, इसको हम मिनिमाइज स्टेट में कर सकते हैं। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, हमें फाइल में क्लिक करना है, देन हमें ऑप्शन में क्लिक करना है और यहाँ पर आपको विंडोज़ सेटिंग में क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा expand the browser during startup, आपको इसे अनचेक करना है। अब आप क्या करेंगे, अभी हम एक्सपोर्ट कॉन्फ़िगरेशन नहीं करते हैं क्योंकि हम कुछ और सेटिंग्स हैं उनको भी चेंज कर लेते हैं। तो अभी मैं इसे ओके कर लेता हूँ। जो दूसरी सेटिंग है उसके बारे में मुझे बताने से पहले आपको कुछ दिखाना पड़ेगा, तो इसलिए मैं एक जल्दी से एक पार्ट जो है वो प्लॉट कर लेता हूँ। अब आप यहाँ पर जो ये क्यूबॉइड है इसको आप देख रहे होंगे, जो इसकी एजेस हैं वो काफ़ी रफ़ हैं। अगर आप देखेंगे इसे गौर से तो वो स्ट्रेट नहीं है और ये जो मॉडल है ये दिखने में इतना अच्छा भी नहीं लग रहा है। आ, उसके पीछे कारण ये है, बाय default जो creo में जो सेटिंग होती है आ, उसमें जो इसकी वैल्यूज़ होती हैं वो काफ़ी लो होती हैं। जो creo में डिस्प्ले जो Edge Display की जो वैल्यू होती है या जो क्वालिटी होती है मॉडल को रेंडर करने की वो काफ़ी लो होती है। उसके पीछे ये रीज़न हो सकता है कि बाय default Creo भारी से भारी पार्ट ओपन कर पाए। तो अगर आपके पार्ट्स काफ़ी हैवी हैं और अगर आपको काफ़ी दिक्कत हो रही है पार्ट ओपन करने में तो आप यही सेटिंग रहने दीजिएगा। और अगर आपको लगता है कि आपका सिस्टम काफ़ी पावरफुल है तो आप क्या करिएगा, जो सेटिंग मैं अब आपको दिखा रहा हूँ, आप वो सेटिंग को चेंज करके वो वाली सेटिंग आप यूज़ कर लीजिएगा। तो दोबारा हम फाइल में जाते हैं ऑप्शन, और यहाँ पर हमें जाना होगा एंटिटी डिस्प्ले में, और यहाँ पर जो वैल्यूज़ हैं इनको आपको चेंज करना है। जैसे कि आप यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं कि default Geometry Display आपको शेडिंग रखना है, शेडिंग विद एजेस रखना है। मैं एक बार आपको डिफरेंस दिखा देता हूँ। अगर मैं शेडिंग विद एजेस करता हूँ और जो मॉडल हमने क्रिएट किया था उसको दिखाता हूँ, तो आप देख रहे होंगे जो एजेस हैं वहाँ पर ये ब्लैक कलर की, काले रंग की शेडिंग आ गई है। अब मैं दोबारा ऑप्शन में जाता हूँ और जो फर्दर जो और सेटिंग्स हैं उनको चेंज करके हम देखते हैं। जैसे कि Edge Display Quality, इसको मैं वेरी हाई कर देता हूँ और इसको मैं अप्लाई करता हूँ। अब इसके अलावा हम यहाँ पर Tangent Edges Display Style, इसको सॉलिड रहने देते हैं, या अगर आपको इसको फैंटम करना है तो आप फैंटम भी कर सकते हैं। अब Anti Aliasing की जो वैल्यू है इसको मैं सिक्सटीन एक्स कर देता हूँ। ये बेसिकली जो हमारी एजेस हैं उनको स्मूथ करता है। तो जैसे ही मैंने ये Anti Aliasing की वैल्यू को सिक्सटीन एक्स किया और अप्लाई किया, अब आप देख सकते हैं जो हमारी जो एजेस हैं वो काफ़ी स्मूथ हो गई हैं और स्ट्रेट हो गई हैं। उसी तरह से टेक्स्ट Anti Aliasing है, इसको भी मैं ऑन कर देता हूँ। तो अगर आपका सिस्टम है वो अच्छी कॉन्फ़िगरेशन का है तो आप इसे वेरी हाई सेट कर सकते हैं। और अगर आपको किसी भी प्रकार का डाउट है तो इनको वेरी हाई सेट करके आप मॉडल को रेंडर करके देखिए। अगर आपका मॉडल प्रॉपरली रेंडर हो रहा है, रिस्पॉन्स कर रहा है, तो इसका मतलब है आप हाई सेटिंग पे काम कर सकते हैं। अगर आपको लैग नज़र आ रहा है, अगर आपका मॉडल रेंडर करते समय स्ट्रगल कर रहा है, तो आप क्या करें, आप क्या, आपको क्या करना है, वापस आपको जो सेटिंग्स हैं उनको लो पर सेट कर देना है ताकि जो आपकी रेंडरिंग टाइम है वो आपका बढ़ सके। तो अब ये हमने सारा आ, जो सेटिंग है वो सेट कर दी है हाई पर। अब जो अगली सेटिंग है आ, उसके बारे में हम बात करने जा रहे हैं वो है स्केचर। तो हम स्केचर पे जाते हैं और <clears throat> बहुत सारे केसेस में क्या होता है कि हम जो चाहते हैं वो ये चाहते हैं कि जब भी मैं आ, ये आ, अपना एक्सट्रूड करूं तो जो मेरा Sketching Plane है वो पैरेलल हो जाए स्क्रीन के इस तरह से, ताकि मैं जो स्केच है वो प्रॉपरली कर पाऊँ। जो मैं कहना चाहता हूँ मैं आपको एक बार दिखाता हूँ। आप ये जो मॉडल है मैं बिल्कुल एग्जांपल के लिए बना रहा हूँ, हम आगे चल के देखेंगे इस तरह से हम हमें मॉडलिंग करनी है। तो जस्ट मैं आपको ये दिखाना चाह रहा था कि जैसे ही मैंने स्केच पे क्लिक किया, जो मेरा जो Sketching Plane है वो वैसा का वैसा ही है, वो चेंज नहीं हुआ। तो हम ये देखते हैं कि हमें जो हमारा जो Sketching Plane है वो हम चेंज कैसे कर सकते हैं, पैरेलल टू स्क्रीन कैसे बना सकते हैं। तो उसके लिए स्केचर में गए हम और हमें जो आ, ये वाला ऑप्शन है make the sketching plane parallel to screen, इसको हमें चेक कर देना है। जैसे ही हम इसे चेक करेंगे वैसे ही क्या होगा, अब मैं एक्सट्रूड लेता हूँ, मैं स्केच लेता हूँ, ये ऑटोमेटिकली जो मेरा मॉडल है ये पैरेलल हो जाता है मेरे स्क्रीन के। तो इससे हमारी जो हेल्प होती है वो ये होती है कि हम प्रॉपरली ऑर्थोगोनली स्क्रीन को देख सकते हैं और उसमें काम कर सकते हैं। तो ये आपके ऊपर है, आपको किस तरह से इसको करना है। जो पहले जो creo के वर्जन्स आते थे creo 2.0 से पहले, उसमें ये बाय default ऑन होता था। तो जो हमारे creo के पुराने जो यूजर्स हैं उनको ये पर्टिकुलर फीचर पसंद था। तो अब ये आपके ऊपर है, आप ये करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं करना चाहते हैं तो ये आपकी इच्छा अनुसार है। अब जो अगली सेटिंग है जिसके बारे में मैं बात करना चाहता हूँ वो है आप स्केचर की जो लाइन थिकनेस है वो आप डिफाइन कर सकते हैं। आ, उसके लिए आपको लाइन थिकनेस में जाना पड़ेगा। जो बाय default जो इसकी वैल्यू होती है वो वन होती है। अब मैं आपको बताता हूँ ये एक्चुअली में होता क्या है। अगर आप स्केच में जाएंगे और Sketching Plane में स्केच प्लॉट करते हैं तो जो ये थिकनेस है लाइन की, ये वर्चुअल थिकनेस होती है, लाइन की एक्चुअल थिकनेस नहीं होती है, ये केवल विजुअल थिकनेस होती है। तो आ, ये बेसिकली हेल्प करता है आपको इसको थिक करके प्रॉपरली देखने में आपको हेल्प करता है। तो let's say मैं इसकी वैल्यू अभी आप देख सकते हैं काफ़ी थिन है, ये वन है। मैं इसकी वैल्यू टू पॉइंट फाइव या थ्री कर देता हूँ। मैक्सिमम जो इसकी वैल्यू होती है वो आप थ्री कर सकते हो और थ्री के बीच में आप डेसिमल में आ, कुछ भी रख सकते हो, लाइक one point one, one point two, two. जैसे कि मेरी पुरानी वैल्यू थी वो टू पॉइंट फाइव थी, अब मैं इसे थ्री कर देता हूँ। और अब आप देख सकते हैं जैसे मैंने अप्लाई किया जो मेरी लाइन की थिकनेस है वो बढ़ गई है। और जैसे कि मैंने पहले भी कहा था ये केवल विजुअल थिकनेस है। अगर आप प्रिंट आउट लेंगे तो इसका प्रिंट आउट से कोई लेना देना नहीं है, इसका और किसी चीज़ से कोई लेना देना नहीं है। तो अभी ये मैंने थिकनेस विजुअली इन्हांस कर दिया। अब हम अगली सेटिंग की बात करते हैं जिसको हम कहते हैं कि Defining startup directory. तो उसको वो क्या होती है मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। पहले तो हम यहाँ से एग्ज़िट करते हैं, इसे क्लोज करते हैं और इसको बंद करते हैं।
ये हमारा creo Parametric का आइकन है, इसमें मैं राइट क्लिक करता हूँ और प्रॉपर्टीज़ में जाता हूँ। यहाँ पर आपको जो स्टार्टअप डायरेक्टरी वो डिफाइन करनी होती है। स्टार्टअप डायरेक्टरी बेसिकली वो डायरेक्टरी होती है जिसमें बाय default आपके पेज सेव होते हैं, जिसमें बाय default आपकी जो creo Parametric की कॉन्फ़िगरेशन है वो सेव होती है। अब जो creo Parametric की कॉन्फ़िगरेशन होती है वो क्या होती है? आ, वो एक्चुअली में बेसिकली एक फ़ाइल होती है। मैं आपको जस्ट अभी दिखा देता हूँ और आपको इस फाइल के बारे में जानना भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि जो creo Parametric की जितनी भी सेटिंग्स होती हैं वो उसी फाइल में सेव होती है। अब आप देख सकते हैं इस बार हमने दोबारा जो है वो creo को ऑन करा और जो हमारा ब्राउज़र है वो by default क्लोज है क्योंकि लास्ट टाइम पे जो हमने सेटिंग करी थी उसमें हमने जो expand the browser during startup है उसको अनचेक कर दिया था। अब हम जो बात करने जा रहे हैं वो creo की सेटिंग्स के बारे में बात करने जा रहे हैं, जिसको हम config.pro के नाम से भी जानते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं, आ, मैं आपको ये फाइल ओपन करके दिखाता हूँ। तो ये फाइल है अभी हमारी यूज़र पब्लिक डॉक्यूमेंट में। तो ये फाइल को अगर आप ओपन करेंगे तो इस टाइप से होती है। इसमें हमारी जितनी भी हम सेटिंग करते हैं, अगर आपको वो परमानेंटली सेव करनी है या वही सेटिंग आप दूसरे सिस्टम में चाहते हैं तो आप इस फाइल की मदद से आ, सेटिंग को सेव कर सकते हैं परमानेंटली और आ, किसी और को अगर आप सेम सेटिंग देना चाहें तो वो भी दे सकते हैं। तो यहाँ पे हमने काफ़ी सारी सेटिंग्स सेव करी हुई हैं। तो स्टार्टअप डायरेक्टली बेसिकली ये सेटिंग्स को डिफाइन करती है कि सेटिंग कौन सी जगह में रहे। तो जनरली हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि हम जो स्टार्टअप डायरेक्टरी है वो ऐसी डायरेक्टरी डिफाइन करें जिसको हम एक्सेस कर पाएँ, क्योंकि जनरली हमने ये देखा है कि जो कंपनीज होती हैं उसमें जो यूजर्स होते हैं उनको जो एक्सेस होते हैं वो काफ़ी रिस्ट्रिक्टेड होते हैं। जैसे कि हमें एडमिन एक्सेस नहीं होता है या आ, हमें सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल या अनइंस्टॉल करने का एक्सेस नहीं होता है, तो उस केस में ये आपके बड़े काम का ये ऑप्शन होता है। तो हम हमें बेसिकली क्या करना चाहिए, हमें बेसिकली जो ये सेटिंग है उसे user C user public document में सेव करना चाहिए, ताकि हमारे पास जो हमारी सेटिंग है उसको चेंज करने का ऑप्शन हमेशा खुला रहे। तो अगर आप इस पर्टिकुलर फोल्डर में ये सेटिंग सेव करेंगे तो क्या होगा, आपको कभी भी किसी भी अगर आपको सेटिंग को चेंज करना है तो आपको उसके लिए स्पेशल परमिशन की ज़रूरत नहीं चाहिए होगी।
आप इसे किसी और फोल्डर में भी सेट कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपको यही फोल्डर सेट करना है। और उसके लिए जैसे कि हमने पहले भी बोला था, आपको फाइल आपको creo के आइकन में क्लिक करना है और यहाँ पे इस लोकेशन को या इस पाथ को चेंज कर देना है। तो ये तो थी कुछ creo की सेटिंग्स जो कि आपको स्टार्टिंग में करनी चाहिए। अगली वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह से हमें creo में डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट तो सेट करनी है। डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट से मेरा तात्पर्य है या मेरा बोलने का मतलब है कि जब हम creo को ऑन करते हैं या रन करते हैं तो अगर मैं इस पार्ट को as it is use default template में रहने दूंगा तो वो कौन सी टेम्पलेट में आपका बनेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो creo है वो बाय डिफ़ॉल्ट मेरा M M K S template को उठा रहा है। तो हम वो, हमें वो कैसे सेट करना है वो हम अपनी अगली वीडियो में देखेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर हाँ तो आप इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आप हमारे साथ जुड़े रहें। और मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और बाय बाय।